हेलो दोस्तों, cooking food with smita में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। kathal ki sabzi तो आपने कई बार बनाई होगी और खाई भी होगी, लेकिन आपको आज मैं कटहल की एकदम से tasty sabji बनाने का नया तरीका बताऊंगी, जिससे ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी और इसी तरह से आप इसको हर बार बनाना चाहेंगे। तो अगर आपको ये सब्जी की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए ये मैंने 500 ग्राम कटहल ले लिया है और काटने से पहले ही हमने इसको अच्छे से धुल लिया था और इस तरह से इसको लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है। अगर हो सके तो गूदे वाला कटहल ही लीजिएगा, जिसमें ज़्यादा लच्छे हों वो वाला कटहल ना लो, जिससे सब्जी टेस्टी नहीं बनती है। तो इस तरह से हमें गूदे वाला कटहल लेना है और अब हम इसको सरसों के तेल में ही फ्राई करेंगे, जिससे सब्जी और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो पहले हमने सरसों के तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है और अब हम सारे कटहल को इसमें डाल देते हैं। गैस की फ्लेम को अभी हम हाई पर ही रखेंगे और इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे चला लेते हैं और चलाने के बाद गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसको फ्राई करेंगे। तब तक ये मीडियम फ्लेम पर फ्राई हो रहा है, तब तक हम इसके लिए पेस्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो अब हम इसकी फ्लेम को मीडियम कर देते हैं और ये हमने दो बड़े साइज़ के प्याज ले लिए हैं। आपके पास अगर छोटे साइज़ के प्याज हैं तो आप चार भी ले सकते हैं। इस सब्जी में हम टमाटर का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो चलिए अब हमने इसको इतने बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है और अब हम इसको मिक्सी के जार में डाल देते हैं। थोड़ा सा अदरक डाल देंगे और चार से पाँच हरी मिर्च डाल देंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। अब हम इसमें सात से आठ लहसुन की कलियां डाल देते हैं और अब हम इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो इस तरह से हमें इसका एक फाइन सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। तो चलिए पेस्ट बन चुका है और बीच-बीच में हमें कटहल को भी चलाते रहना है। और ये देखिए इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज होने लगा है। तो इसी तरह से हम बीच-बीच में चलाते भी जाएंगे और दूसरा भी काम करेंगे। तो एक कढ़ाई में हम दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और थोड़ी सी अजवाइन, जीरा, एक बड़ी इलायची, लौंग और काली मिर्च और एक दालचीनी का टुकड़ा ले लिया है। इसको अब हम तेल में डाल देंगे।
और दो साबुत लाल मिर्च भी इसमें डालेंगे। इसको थोड़ा सा भून लेंगे। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे। तो जब भी आप कटहल बनाएं अजवाइन और हींग ज़रूर से डालिएगा, जिससे बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। और जो कटहल का भारीपन होता है या जो बादीपन होता है वो भी अजवाइन और हींग डालने से ख़त्म हो जाता है। और जो हमने प्याज का पेस्ट बनाकर रखा था वो इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और लगातार चलाते हुए हम प्याज को लगभग चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे, जब तक इसका थोड़ा सा कलर चेंज नहीं हो जाता है। और बीच-बीच में हम कटहल को भी देखते जाएंगे। तो इसके साथ ही साथ हमारे दो काम होते जाएंगे और हमें सब्जी बनाने में भी देर नहीं लगेगी। और इधर देखिए प्याज भी थोड़ा सा भुन चुका है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो इसमें हम एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच देगी मिर्च डालेंगे। आप इसमें रोज़ वाली मिर्च भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। अब इन मसालों को लगभग एक से दो मिनट तक प्याज के साथ भून लेंगे, जिससे प्याज भी और अच्छे से भुन जाएगा और उसके साथ ही साथ मसाले भी भुन जाएंगे। तो इस तरह से देखिए इधर मेरा कटहल भी अच्छे से भुन चुका है और देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आया है। तो बस इतना ही हमें कटहल को भूनना है। तो अब हम कटहल को निकाल लेते हैं और ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आ चुका है और इधर हमारा प्याज भी अच्छे से भुनकर तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आया है। तो जो हमने कटहल भून कर रखा था वो मसाले में हम डाल देंगे और मसालों के साथ इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लगभग एक से दो मिनट तक हम इसको भूनेंगे, जिससे इसमें मसालों की कोटिंग अच्छे से हो जाए। और ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है मसालों के साथ। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो हम इसमें लगभग एक से डेढ़ गिलास पानी डालेंगे, क्योंकि इसमें हमने प्याज डाला है जो पानी डालने के बाद थोड़ा सा फूलेगा और कटहल भुन चुका है तो वो भी थोड़ा सा फूलेगा, तो इसलिए पानी हमें थोड़ा अच्छे से डालना है। और इतनी गाढ़ी हमें ग्रेवी रखनी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे स्वादानुसार नमक, एक चम्मच कसूरी मेथी, इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब हम इसको मिक्स कर देते हैं। लगभग दो से तीन मिनट तक अब हम इसको ढककर पकाएंगे, जिससे सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे।
दो से तीन मिनट में देखिए सब्जी में कितना अच्छा कलर आ चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और बहुत ही स्वादिष्ट लाजवाब सब्जी बिल्कुल बनकर तैयार है। तो आप इसको एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, सभी लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। जो kathal ki sabzi नहीं खाते हैं वो भी खाना शुरू कर देंगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको इस kathal ki sabji की रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा और अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।